Hello friends, welcome to namikakitchen. आज मैं आप लोग के साथ फिर से doi Potol की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये एक बंगाली डिश होता है और इसमें बिल्कुल भी लहसुन प्याज नहीं पड़ता है और बहुत ही टेस्टी होता है। तो आज जो मैं बना रही हूँ इसमें मैंने थोड़े से चेंजेस किए हैं, तो इस तरीके से भी आप बनाकर देख सकते हैं एक बार। तो छीलना कैसे आप देख लीजिए, एक बार छीलेंगे फिर थोड़ा सा हम उसमें गैप रख देंगे। तो ये छीलना मैंने पिछली वीडियो में भी आपको दिखाया था, अच्छे से डिटेल में दिखाया हुआ है कि कटर की सहायता से इसको छील लेंगे और दोनों तरफ से हम इसको आड़ा तिरछा एक स्लिट कर देंगे और नमक हल्दी लगाकर इसको हम पाँच दस मिनट के लिए रख देंगे ताकि इसमें अच्छे से नमक हल्दी घुस जाए। और दूसरी तरफ चलिए अभी हम मसाला तैयार करते हैं। तो मसाले के लिए मैंने सबसे पहले तो ले लिया मुट्ठी भर काजू। तो पिछली बार भी मैंने काजू डाला था, तो नया चीज़ आज मैं जो डाल रही हूँ वो है पोस्तो। तो पोस्तो से ना एक तो टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है और ये हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो दो चम्मच भर के मैंने इसमें पोस्तो दे दिया और मिर्ची मैंने सिर्फ एक ही दिया है। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो दो तीन हरी मिर्ची दे सकते हैं। हमारे आसाम में जो मिर्ची है ना बहुत तीखी होती है, इसीलिए मैंने एक ही दिया है। और ये doi Potol है तो दही तो देना ही है, और दही मैंने अच्छे से आधा कप करीब दे दिया था और नमक डाल के इसको मैंने अच्छा सा एक फ़ाइन पेस्ट बना लिया था। तो सूखे मसाले में मैंने एक चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैंने लिया है गरम मसाला पाउडर। और इसको भी मैं अच्छे से दही के साथ ही फेंट लूँगी, पानी नहीं डालूँगी। तो इसको अच्छे से फेंट कर हम रख लेंगे। और ये इसको हमको पहले से तैयार इसीलिए करना है क्योंकि हम कढ़ाई में जो तेल है उसमें डायरेक्ट हम इसको हमको डालना है, प्याज लहसुन तो हम डाल नहीं रहे हैं, तो इसीलिए इस मिश्रण को हम पहले से ही अच्छे से तैयार करके रख लेंगे ताकि जैसे ही हम परवल फ्राई करके निकालेंगे तो तेल जो गरम तेल होगा उसी में हम इस मसाले को तुरंत ही डाल देंगे। तो अभी एक कढ़ाई ले लिया था और उसमें मैंने सरसों तेल डाल दिया है। सरसों तेल एकदम अच्छे से जब गर्म हो जाए ना तब हम इसमें परवल छोड़ देंगे और परवल को ना सात आठ मिनट तक अच्छे से इसको फ्राई करना है जब तक ये थोड़ा लाल ना हो जाए। ये देखिए, तो इसको ढकिएगा मत, ऐसी खुले में ही अच्छे से इसको पका लीजिएगा। ये देखिए, और पता तो चल ही जाएगा कि ये पका है कि नहीं। तो आपको इसको नाइन्टी परसेंट अच्छे से कुक कर लेना है, अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए इसका कलर एकदम बदल चुका है, तो ये अच्छे से पक चुके थे। अब इनको हम अलग से एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे। और तेल एक्स्ट्रा डालने की अभी हमको ज़रूरत नहीं है, कढ़ाई में काफ़ी तेल है, तो इसी तेल से हम बाकी की सब्ज़ी बनाएंगे। तो तेल गरम है और इसी में मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया था, तो इससे क्या होता है ना कलर बड़ा अच्छा आता है। तो बस मिर्च पाउडर डालने के साथ साथ ही मैंने मिश्रण को डाल दिया, जो मैंने सूखे मसाले का जो एक पेस्ट बनाया था उसको डाल दिया ताकि जो मिर्ची पाउडर है वो जल ना जाए। तो ये तुरंत तुरंत आपको करना है, इसीलिए हमने पहले से ही इसका घोल बना कर रखा था। तो ये देखिए अभी ये अच्छे से पक रहा है। तो मसालों को ना पकाना बहुत ज़रूरी है। सब्ज़ी हम तो बना लेते हैं लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होता है मसाले को पकाना।
तो ये देखिए, इसको अब मैंने परवल जो फ्राई करके रखे थे ना, वो भी इसमें डाल दिया। परवल के साथ थोड़ा मसालों को अच्छे से मिक्स करूँगी और मिक्स करने के बाद एक दो मिनट चलाने के बाद जो हमने काजू का और पोस्तों का पेस्ट बना कर रखा था दही के साथ, उसको हम डाल देंगे। और दही जब भी आप डालें ना कढ़ाई में, गैस का फ्लेम या तो ऑफ़ कर दीजिए या तो कम कर दीजिएगा। तो थोड़ी देर फ्राई करने के बाद इसमें मैंने और थोड़ा सा पानी डाल दिया, क्योंकि आ, समझ लीजिए दोपहर को आपको चावल के साथ खाना है ना, तो हल्का सा तो ग्रेवी तो चाहिए आपको खाने के लिए। और जब ऐसा टेस्टी सब्ज़ी बनता है ना तो कोई दूसरा चीज़ फिर खाता ही नहीं है, इसी से पूरा चावल खा लेता है। तो इसीलिए मैंने और थोड़ा सा इसमें पानी डाल दिया था। और ये देखिए पूरा तेल ऊपर आ चुका था और इसको वापस से मैं थोड़ा चला लूँगी। थोड़ा सा ये लग ही गया था अगर मैं देखती नहीं तो अभी। तो आपको भी बहुत देर तक इसको ढककर नहीं रखना है, बस दो तीन मिनट ढककर फिर चेक कर लीजिएगा कि ये अच्छे से पका है कि नहीं। तो अभी भी मुझे ये थोड़ा थिक ही लग रहा था, ठंडा हो जाएगा तो और भी ज़्यादा थिक हो जाएगा और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। इसीलिए मैंने क्या किया, इसको थोड़ा सा चलाने के बाद हल्का सा नमक डाल दिया। नमक डालने के बाद फिर से इसमें मैंने थोड़ा सा और पानी डालकर इसको मैं बॉईल होने के लिए छोड़ दूँगी, क्योंकि इसको हमको चावल के साथ खाना, ये चावल के साथ ही सबसे बेस्ट होता है। आप चाहे तो पूरी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन बंगालीज ज़्यादातर इसको चावल के साथ ही खाते हैं। तो अब इसको मैं क्या करूँगी, ढक के छोड़ दूँगी पाँच छः मिनट के लिए। और ये अच्छे से इसमें उबाल आने के बाद हमारा doi Potol बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और इसको गर्मा गर्म आप भात के साथ सर्व कीजिएगा। ये देखिए मेरा doi Potol बनकर बिल्कुल रेडी था। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मेरे चैनल में अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं मेरा, तो मेरे चैनल को subscribe भी ज़रूर कर दीजिएगा। और सामने जो बेल आइकन है ना, उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मेरे आने वाले जितने भी वीडियो के नोटिफिकेशन है ना, वो आपको मिल जाएंगे। तो ये देखिए बनकर बिल्कुल तैयार था, तो मैंने गर्मा गर्म इसको सर्व कर दिया। तो आप भी इसको अपने घर में ज़रूर बनाइएगा और अपने अनुभव मेरे साथ मेरे कमेंट बॉक्स में आकर मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये डिश कैसा लगा। और मुझे पता है कि आपको ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। So thanks for watching my video.